नमस्कार। इस वीडियो में हम करेंगे सेंट जोन का कैरेक्टर स्केच। सेंट जोन कहिए उसको या Joan of Arc कहिए। तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का लिखा हुआ नाटक है सेंट जोन। तो उसकी जो हीरोइन है वो Joan of Arc है, उसका कैरेक्टर स्केच देखते हैं। वो एक superwoman है, यानी एक महान महिला है। महिला क्या, वो लड़की है। जैसे सुपरमैन होते हैं ना, जिनमें सामान्य से ज़्यादा, जितना सामान्य पुरुष में शक्ति होती है उससे कहीं ज़्यादा शक्ति होती है सुपरमैन में, वैसे ही ये superwoman है जिसमें एक सामान्य लड़की से कहीं ज़्यादा शक्ति है, कहीं ज़्यादा आत्मविश्वास है, कहीं ज़्यादा साहस है। तो इसमें पहला हेडिंग है अ कंट्री गर्ल। वो एक देहाती लड़की है, गांव की लड़की है। और थोड़ा सा अगर आप गांव की लड़कियों को देखें तो अच्छा खासा वो काम करती हैं। गांव में बहुत काम होता है खेतीबाड़ी का और जानवरों का, और अच्छा खासा खाती पीती भी हैं। फिर वो ताज़ा सब्जियां आती हैं, ताज़ा दूध पीती हैं, तो स्ट्रांग होती हैं वो बेसिकली। तो ये भी एक कंट्री गर्ल है। Joan of Arc was an able bodied. Joan of Arc एक शक्तिशाली शरीर वाली सिंपल साधारण कंट्री गर्ल, मतलब देहाती लड़की है, ऑफ सेवनटीन और एटीन ईयर्स, सत्रह या अठारह साल की। She was born in fourteen hundred twelve, वो चौदह सौ बारह में पैदा हुई, in the village of Domremy, Domremy गांव में, on the border of Champagne and Lorraine, Champagne और लॉरेन के <coughs> बॉर्डर पर, सीमा पर। Her father was a peasant farmer, उसके पिता एक किसान थे। He was a simple pious man, वो एक साधारण पवित्र आदमी थे। Who brought up his children strictly, जिन्होंने अपने बच्चों का पालन पोषण किया स्ट्रिक्टली मतलब कठोरता के साथ। एन इंस्पायर्ड मेड, एक प्रेरित लड़की, एक प्रेरित कन्या। It was said, ये कहा जाता था, दैट के when she was in her thirteenth year, जब वो अपनी तेरहवें वर्ष में थी, she heard, उसने सुना, the voice, आवाज़ ऑफ गॉड, ईश्वर की, गिविंग हर, उसको देते हुए, his message, अपना संदेश, to raise the siege of Orleans, यानी कि वो ओर्लियंस का घेरा डाले। सिंस that day, उस दिन के बाद, she was a changed maid, वो एक परिवर्तित लड़की हो गई, बदली हुई लड़की बन गई। She often heard, वो अक्सर सुनती थी, the voices, आवाज़ें, ऑफ सेंट्स, संतों की, कमांडिंग हर, उसको आज्ञा देते हुए, टू क्राउन, यानी राज्याभिषेक करने का या क्राउन जो मुकुट है वो सिर पर रखने के the dolphin dolphin के सिर पर रखने का in the Reims cathedral Reims cathedral में and make the English leave France और make the leave the English यानी जो अंग्रेज़ हैं उनको बाध्य करने पर कि वो फ्रांस को छोड़ दें। तो उसे ऐसा सुनाई देता था कि जैसे संत लोग Joan of Arc को आज्ञा दे रहे हों कि तुम ये काम करो, अंग्रेज़ों को बाध्य करो कि वो फ्रांस को छोड़ दें। फॉर फोर इयर्स चार साल तक she was dominated by this command वो इस आज्ञा से, यानी संतों की ये जो आज्ञा उसको सुनाई देती थी, इससे डोमिनेटेड रही, यानी इससे शासित रही, ये बार बार वो सुनती रही एज रियल वास्तविकता के रूप में टू हर उसके लिए। As the voices of her friends जैसे कि ये उसकी दोस्तों की, उसकी सहेलियों की आवाज़ें हों। थ्रू हर अटर सिंप्लिसिटी अपनी पूरी मतलब सरलता के साथ एंड ऑनेस्टी और ईमानदारी के साथ she succeeded वो सफल हुई इन कन्विंसिंग विश्वास दिलाने में the local castellan local means जो स्थानीय कैसलन मीन्स किलेदार कैसल किला होता है तो जो स्थानीय किलेदार था उसको विश्वास दिलाने में सफल रही। That she had to be heard कि उसकी बात सुनी जानी चाहिए बाय the dolphin himself खुद डॉल्फिन के द्वारा एज गॉड वांटेड हिम क्योंकि ईश्वर उसको चाहते हैं क्राउंड मुकुट पहनाना as the legitimate king of France France के वैधानिक राजा के रूप में एंड the English यूजॉर्पर्स और जो अंग्रेज़ यूजॉर्पर वो होते हैं जो किसी का शासन हथियार लेते हैं तो जो अंग्रेज़ जिन्होंने शासन हथियार रखा है ओवरथ्रोन उनको ओवरथ्रो माने तख्ता पलट कर देना होता है तो उनका तख्ता पलट कर दिया जाए और डॉल्फिन को राजा बना दिया जाए, ये ईश्वर चाहते हैं। हर आइडिया ऑफ़ सोल्जरशिप यानी सैनिकता का उसका विचार Joan of Arc did not know Joan of Arc नहीं जानती थी how to fulfil कि कैसे पूरा किया जाए the command of God ईश्वर की आज्ञा को। She often talked वो अक्सर बातें किया करती थी टू the armed soldiers सशस्त्र सैनिकों से of captain Robert captain Robert के। The captain ordered her father captain ने आज्ञा दी उसके पिता को to keep her under control कि वो अपनी लड़की को नियंत्रण में रखे। बट when लेकिन जब ही हर्ड उसने सुना दैट के his orders were flouted उसके आदेशों की फ्लाउट माने अवहेलना की जा रही है ही सेंट फॉर फॉर जोन उसने जोन को बुला भेजा। When Joan of Arc entered the captain's castle जब Joan of Arc ने कैप्टन के किले में प्रवेश किया she said to the captain तो उसने कप्तान से कहा captain you are to give me a house and armour तुम्हें मुझको एक घर और शस्त्र देने हैं एंड सम सोल्जर्स और कुछ सैनिक देने हैं एंड सेंड मी और मुझे भेजना है टू the dolphin dolphin के पास। These are your orders from my lord ये तुम्हारे लिए आज्ञा है मेरे ईश्वर की तरफ से। The captain tried कप्तान ने कोशिश की टू फ्राइटन हर उसको डराने की सेइंग ये कहते हुए दैट के सोल्जरिंग सैनिक का काम was not an easy affair एक आसान काम नहीं था लाइक ड्राइविंग अ काव जैसे कि गाय को भगाना आउट ऑफ अ मीडो चारागाह से। Joan of Arc answered him Joan of Arc ने उसको जवाब दिया सेइंग ये कहते हुए that the French were beaten कि फ्रांसीसियों को पीटा जाता था या फ्रांसीसी लोग हार जाते थे because क्योंकि they never took war seriously उन्होंने कभी भी युद्ध को गंभीरता से नहीं लिया। दे फॉट बैटल्स वो लड़ाइयाँ लड़ते थे एज if जैसे कि दे वर टूर्नामेंट्स वो कोई खेल खेल रहे हों। She said उसने कहा Our soldiers are always beaten हमारे सैनिक हमेशा हरा दिए जाते हैं। They are fighting only to save their skins वो तो केवल अपनी स्किन्स अपनी त्वचा को बचाने के लिए लड़ रहे हैं, कहीं उनकी त्वचा घायल ना हो जाए। एंड the shortest वे और सबसे छोटा तरीका, सबसे आसान तरीका टू सेव our skin हमारी त्वचा को बचाने का is to run away वो है भाग जाना। Are nights हमारे सरदार आर थिंकिंग सोच रहे हैं ओनली ऑफ the money केवल पैसे के बारे में they will make in ransoms जो कि वो फिरौती के रूप में प्राप्त करेंगे। It is not kill or be killed ये मारना या मरना नहीं है विद देम उनके साथ। यानी वो कभी ये नहीं सोचते कि कैसे अंग्रेज़ सैनिकों को मारना है या कैसे खुद लड़ते हुए मर जाना है। बट पे और बी पेड बल्कि उनका जो सोचने का टॉपिक है वो है कि कैसे पैसा अदा किया जाए और कैसे पैसा प्राप्त किया जाए। But I will teach them लेकिन मैं उनको सिखाऊँगी ऑल उन सभी को टू फाइट लड़ना दैट ताकि द will of God ईश्वर की इच्छा मे बी डन पूरी की जा सके इन फ्रांस फ्रांस में। फिर है हर डॉक्ट्रिन उसका सिद्धांत ऑफ नेशनलिज्म राष्ट्रीयवाद का। Joan of Arc was a nationalist Joan of Arc एक राष्ट्रवादी थी। She believed वो विश्वास करती थी that France was enslaved कि फ्रांस को गुलाम बना लिया गया बाय the English अंग्रेज़ों के द्वारा because क्योंकि द फ्रेंच फ्रांसीसी लोगों में लैक्ड कमी थी इन द नेशनल स्पिरिट राष्ट्रीयता की भावना की। हेंस अतः France as a nation France एक राष्ट्र के रूप में वॉज डिवाइडेड बटा हुआ था पुअर गरीब था एंड वीक और कमज़ोर था।
The church and the feudal aristocracy, church और फ्यूडल अरिस्टोक्रेसी मीन्स सामंतशाही, जो सामंती उच्च वर्ग होता है, वर एबव द नेशन, वो अप, वो मतलब कि देश से ऊपर थे, अपने आप को देश से ऊपर समझते थे। आपने अपने यहाँ भी देखा होगा, हमारे हिंदुस्तान में भी जो कुछ लोग ऐसे हैं ताकतवर हैं, वो अपने आप को देश से ऊपर समझते हैं। They owned most of the land, they owned मतलब वो मालिक थे, मोस्ट ऑफ द लैंड ज़्यादातर ज़मीन के, एंड मनी और पैसे के, ऑफ द कंट्री देश का। They should rule the country, उनको शासन करना चाहिए देश पर, in the name of God ईश्वर के नाम पर, working as his bailiff and stewards, working मतलब काम करते हुए, एज his बेलिफ्स उसके कारिंदों के रूप में, एंड स्टीवार्ड्स और उसके सेवादार के रूप में। She said to Charles, उसने चार्ल्स से कहा, I came from God to tell thee, मैं ईश्वर के पास से आई हूँ तुम्हें ये बताने के लिए, to give thy kingdom to him, कि तुम अपना राज्य उसको दे दो, फॉर एवर एंड एवर, हमेशा हमेशा के लिए, and become the greatest king, और सबसे महान राजा बन जाओ, इन द वर्ल्ड संसार में, as his steward and bailiff, उसके स्टीवार्ड और बेलिफ यानी कि उसके कारिंदे के रूप में, उसके सेवादार के रूप में, ईश्वर के सेवादार के रूप में। Joan of Arc said to Captain Robert, Joan of Arc ने कैप्टन रॉबर्ट से कहा, that God had given them, कि ईश्वर ने उनको दिया, देयर कंट्री उनका देश, एंड देयर लैंग्वेज और उनकी भाषा, and it is their duty और ये उनका कर्तव्य है, टू कीप टू देम कि वो उसको अपने पास रखें। No Englishman had any right, किसी भी अंग्रेज को कोई अधिकार नहीं है, टू रूल ओवर देम उनके ऊपर राज्य करने का। She said, उसने कहा, वी आर ऑल सब्जेक्ट, हम सभी गुलाम हैं, हम सभी प्रजा हैं, to the king of heaven, स्वर्ग के राजा की यानी ईश्वर की प्रजा हैं हम सभी। And he gave us our countries, और उसने हमको हमारे देश दिए हैं, एंड आवर लैंग्वेजेस और हमारी भाषाएँ दी हैं, and means to keep to them, और हमको मीन्स, एंड अच्छा एंड मेंट मतलब और ईश्वर चाहता है कि हम उनको अपने पास रखें। मेंट माने इरादा भी होता है, और अगर यहाँ मीन्स होता तो संसाधन हो जाता। If it were not so, अगर ऐसा नहीं होता, it would be murder to kill an Englishman in a battle, तो ये मर्डर होता, हत्या होती एक अंग्रेज को युद्ध में मारना। यानी इस वक्त अंग्रेज को युद्ध में मारना हत्या नहीं है, क्योंकि ईश्वर ऐसा चाहता है कि फ्रांसीसी लोग अपने ऊपर खुद ही राज्य करें। फिर नेक्स्ट हेडिंग है अ मिरेक्युलस वुमन, एक चमत्कारिक महिला।
The French common man believed France के सामान्य लोगों का विश्वास था that Joan of Arc was a maid कि Joan of Arc एक ऐसी लड़की थी who performed miracles जो चमत्कार किया करती थी। When she first reached the French court जब वो पहली बार फ्रांस के दरबार में पहुँची she was tested उसकी परीक्षा ली गई। She successfully singled out the Dauphin from the crowd तो उसने सक्सेसफुली यानी सफलता से सिंगल्ड आउट माने छांट दिया, अलग कर लिया the dolphin dolphin को फ्रॉम the crowd भीड़ में से। There after इसके बाद she was asked उससे कहा गया to command the French army French army को कमांड करने के लिए, आदेश देने के लिए, उस पर नियंत्रण करने के लिए। When she reached Orleans जब वो ओर्लियंस पहुँची विद the French troops फ्रांसीसी सैनिकों के साथ, टुकड़ी के साथ the west wind suddenly dropped तो जो पश्चिमी हवा थी अचानक रुक गई and she could attack the English from the rear और वो अंग्रेज़ों पर आक्रमण कर पाई पीछे से। In spite of being pierced with an English arrow in spite of का मतलब होता है के बावजूद। बीइंग पियर्स्ड माने घायल होने के। विद एन इंग्लिश एरो अंग्रेज़ों के एक तीर से इन हर थ्रोट उसके गले में, उसके गले में एक तीर घुस गया अंग्रेज़ों का और उससे वो घायल हो गई। इसके बावजूद she fought वो लड़ती रही फॉर आवर्स घंटों तक। When she dashed जब वो गिरी होल्डिंग हर वाइट बैनर अपना सफ़ेद झंडा पकड़े हुए इन हर हैंड अपने हाथों में towards the wall of the fort किले की दीवार की ओर the English were paralysed तो जो अंग्रेज़ लोग थे वो भी एकदम भौचक्के रह गए। उन पर भी जैसे वज्रपात हो गया हो। सडनली अचानक the bridge was set in flames पुल पर आग लग गई। It broke ये टूट गया and fell into the river और नदी में गिर गया resulting in the death resulting उसका परिणाम ये हुआ कि मृत्यु हुई ऑफ़ the English soldiers अंग्रेज़ सैनिकों की। Sir John Talbot the English general जो सर जॉन टैलबोट अंग्रेज़ जनरल था वॉज़ मेड प्रिजनर उसको कैदी बना लिया गया, कैद कर लिया गया बाय the French troops फ्रांसीसी टुकड़ी के द्वारा। ऑल these incidents ये सारी घटनाएँ वर टेकन एज मिरेकल्स एक चमत्कार के रूप में मानी गई परफॉर्म्ड बाय the made जो इस लड़की के द्वारा किए गए। बट सम चर्च मैन लेकिन कुछ चर्च के लोग बिलीव्ड विश्वास करते थे that these incidents कि ये जो घटनाएँ हैं वर सिंपल साधारण नेचुरल प्राकृतिक कॉन्ट्रावेंशंस मतलब कि उपाय या साधन थे विच कंफर्म्ड और क्रिएटेड फेथ which confirm जो कि पक्का करते थे और क्रिएटेड या पैदा करते थे फेथ विश्वास इन the beholders देखने वालों में।
The archbishop of Reims Reims का जो आर्क बिशप था सैड बोला दैट के द मिरेकल्स ये जो चमत्कार हैं सीम्ड दिखते थे वेरी वंडरफुल बहुत आश्चर्यजनक टू those उनको हु विटनेस देम जो उनको देखते थे एंड वेरी सिंपल और बहुत साधारण टू those उनको who perform them जो कि उनको करते थे। नेक्स्ट हेडिंग है Joan of Arc as a heretic and witch. तो Joan of Arc एक हेरेटिक जो के लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और विच चुड़ैल कही जाती हैं, जादूगरनियाँ तो अक्सर उनको जलाकर मारा जाता है। Joan और Joan of Arc was able to raise the siege of Orleans. तो Joan of Arc was able means समर्थ रही, कामयाब रही, to raise the siege of Orleans means Orleans का घेरा डालने में इन थ्री मंथ्स, तीन महीनों में। After the coronation of Dauphin, यानी डॉफिन के कोरोनेशन का मतलब राज्याभिषेक के बाद, she planned to start fighting, उसने प्लानिंग की, उसने योजना बनाई टू स्टार्ट फाइटिंग मीन्स लड़ाई शुरू करने की, अगेन फिर से, एंड टेक ओवर पेरिस, और पेरिस को हथियाने की। But Charles was not in favour of it, लेकिन चार्ल्स इसके समर्थन में नहीं था, इसके पक्ष में नहीं था। ही रेदर वांटेड, वो इसके बजाय चाहता था to have a good treaty with the Burgundians to consolidate his guns gains. <clears throat> तो वो ट्रीटी चाहता था, मतलब कि समझौता चाहता था, एक अच्छा समझौता चाहता था विद the Burgundians यानी बरगंडी के लोगों से, टू कंसोलिडेट माने सॉलिड करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए, ठोस करने के लिए, his gains माने अपने फायदे। Since the church, the feudal lords and the knights, since क्योंकि the church, the feudal lords यानी सामंती जो लोग थे, एंड नाइट्स और सरदार, had turned against the maid, वो खिलाफ हो गए थे इस लड़की के यानी Joan of Arc के। सम पीपल ट्रीटेड हर, कुछ लोगों ने उसके साथ व्यवहार किया एज अ हेरेटिक, एक जादूगरनी या जो अपधर्मी होते हैं, धर्म का नाश करने वाले, विधर्मी कहलाते हैं। वेयर एज जबकि as the church man declared, जो चर्च के लोग थे उन्होंने घोषित किया हर उसको यानी Joan of Arc को ए विच, एक चुड़ैल, डायन। तो अभी भी आपने सुना होगा इंडिया में भी कई ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं कि कुछ महिलाओं को रूरल एरिया में चुड़ैल घोषित कर दिया जाता है और मार डाला जाता है। बहुत बार घटनाएँ ऐसी आती हैं संज्ञान में। तो यही हुआ Joan of Arc के साथ कि चर्च ने उसको चुड़ैल घोषित कर दिया। The Earl of Warwick, Warwick के अर्ल ने, the archbishop of Vice जो कि आर्क बिशप था बोवाइस का एंड the English chaplain और जो अंग्रेज़ चैपलिन था, पादरी था वांटेड वो चाहते थे the maid to be lynched for her witchcraft कि इस लड़की को मार डाला जाए अपनी जादू की वजह से, अपने काले जादू की वजह से। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो धार्मिक लोग हैं वो यही करते हैं, धार्मिक क्या होते हैं, धर्म के ठेकेदार होते हैं, वास्तव में धार्मिक नहीं होते वो लोग, पाखंडी होते हैं और औरतों को चुड़ैल घोषित करके उनको मार डालते हैं, ज़िंदा जला देते हैं, मारते भी नहीं, ज़िंदा ही जला देते हैं। तो यही Joan of Arc के साथ करने की घोषणा की गई। जोन्स ट्रायल, जोन का मुकदमा, the maid was conspired against, तो इस लड़की के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी की गई, मतलब कि षड्यंत्र रचा गया बाय the church, church के द्वारा, एंड the feudal nobles, और सामंती लोगों के द्वारा। She was made prisoner, उसको कैद कर लिया गया बाय the Burgundians, burgundy के द्वारा, एंड हैंडेड ओवर, और दे दिया गया to the Earl of Warwick, Earl of Warwick को ऑन रैंसम, फिरौती में। The Earl of Warwick gave her, और अर्ल ऑफ वारविक ने उसको दे दिया टू चर्च, चर्च को फॉर जस्टिस, न्याय के लिए। She was accused, उस पर आरोप लगाया गया ऑफ सिनिंग, पाप करने का, अगेंस्ट गॉड, ईश्वर के खिलाफ, एंड the Holi church, और पवित्र चर्च के खिलाफ। The bishops court, bishop के दरबार ने, the bishop's court was arranged, यानी बिशप का दरबार तैयार किया गया फॉर हर ट्रायल, उसके मुकदमे के लिए, at Rouen on the thirtieth of May 1431, तो 30 मई 1431 को। She was made to sign the recantation, उसको बाध्य किया गया हस्ताक्षर करने पर। अब ये रिकेंटेशन मतलब अपना जो विश्वास है उसको त्याग देना, रिकेंटेशन कहलाता है। तो अपने विश्वास को त्यागने पर एक ऐसे शपथ पत्र पर उससे साइन करवाए गए। She was made to confess, उसको बाध्य किया गया टू कन्फेस माने स्वीकार करने के लिए, that she was deceived, कि उसको धोखा दिया गया था बाय the devil, राक्षसों के द्वारा, शैतान के द्वारा। एंड she ब्लास्फेम्ड, ब्लास्फेमी होती है ईश निंदा, और उसने ईश निंदा की बाय वियरिंग, पहनकर the male dress, पुरुषों की पोशाक, गेटिंग हर हेयर क्लिप्ड, और अपने बाल कटवाकर, शेडिंग ह्यूमन ब्लड, इंसानों का खून बहाकर, and invoking the evil spirits, और बुरी आत्माओं का आवाहन करके, उनको बुलाकर। She was condemned, उसको दंड दिया गया टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट, आजीवन कारावास का। बट लेकिन शी वो प्रेफर्ड डेथ, उसने मौत को ज़्यादा पसंद किया बाय बर्निंग, जलकर। She was burned alive, उसको जिंदा जला दिया गया, बट हर हार्ट, लेकिन उसका दिल वुड not burn, वो नहीं जला।
तो बाद में उसको पानी में फेंक दिया गया था, उसका दिल नहीं जल सका आग में। बाद में इन लोगों ने आकर बताया कि उसको तो जला दिया गया लेकिन उसका दिल नहीं जला, तो उसको उठाकर फेंक दिया गया था। जोन्स रीट्रायल, जोन पर फिर से मुकदमा। The maid did not cease to exist, यानी मरने के बाद भी जो लड़की थी वो अस्तित्व में रही। एग्जिस्ट माने अस्तित्व में होना, सीज माने रोकना, और did not seize यानी उसका अस्तित्व ख़त्म नहीं हुआ। इवन आफ्टर हर लिंचिंग, यानी उसके जिंदा जलाए जाने के बाद भी। हर मदर एंड ब्रदर, उसकी माँ और भाई, स्यूड the court, वो न्यायालय की शरण में गए। फॉर गेटिंग जस्टिस, न्याय पाने के लिए, फॉर हर, उसकी खातिर। The bishop of Orleans also held the inquiry, तो बिशप ऑफ ओर्लियंस ने भी इंक्वायरी की। As the result of this inquiry, इस इंक्वायरी के परिणाम स्वरूप जोन वॉज कैननाइज्ड, जोन को संत घोषित कर दिया गया। ये कैननाइजेशन एक, एक मतलब रिचुअल होता है क्रिश्चियनिटी में, जिसके माध्यम से किसी व्यक्ति को संत घोषित किया जाता है, जैसे कि मदर टेरेसा को संत घोषित किया गया था, तो Joan of Arc को भी कैननाइज किया गया, उसको संत घोषित किया गया। एंड डिक्लेयर्ड, और घोषित किया गया उसको अ वेनरेबल, एक सम्माननीय, एंड ब्लेसेड, और दैवीय सेंट, संत। द जजेस, जो न्यायाधीश थे, प्रेसाइडिंग ओवर, जो कि प्रेसाइड कर रहे थे, over the destiny of the maid, उस लड़की के भाग्य के ऊपर, वर डिक्लेयर्ड, उनको घोषित किया गया करप्ट, भ्रष्ट एंड डिसीटफुल, और धोखेबाज। इवन आफ्टर हर रिहेबिलिटेशन, यानी उसके पुनरुद्धार के बाद भी, the maid had her own fears, उस लड़की के अपने डर थे, because, क्योंकि the earth, धरती ने, हैड not learned, नहीं सीखा था, टू रिसीव, स्वागत करना, गॉड्स सेंट्स, ईश्वर के संतों का, विद ऑनर, सम्मान के साथ। तो अंत में भी Saint Joan के मन में यही रहा कि ये जो धरती है, ये जो संसार है, इसने अपने संतों का आदर करना, उनका स्वागत करना अभी तक नहीं सीखा है। और अभी भी आ, ऐसा होता है कि अक्सर कई जो मासूम होते हैं, निर्दोष होते हैं, उनको सज़ा मिल जाती है और जो वाकई में गुनहगार होते हैं वो सज़ा से बच जाते हैं। तो ऐसा संसार में होता आया है, होता रहता है, होता रहेगा। ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।